Hello friends, welcome to Surjeet biology tricks, biology made easier. आज हम बात करेंगे जितने भी फंगल डिजीजेस प्लांट में होती हैं सबको याद करने की बहुत ही सिंपल सी ट्रिक के बारे में, जो कि बहुत ही यूजफुल आपके मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए, NEET के लिए, AIIMS के लिए, KVPY के लिए। तो आइए पढ़ते हैं। तो दोस्तों आइए बात करते हैं फंगल डिजीज इन प्लांट्स पर। सबसे बड़ी बात मैं बताऊंगा कि बहुत सारी डिजीजेस, कम से कम 25 डिजीजेस हैं जो कि कैसी फंगल डिजीजेस हैं, तो उनको सबको बनाने का मैंने बीड़ा उठाया, तो मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला तरीका है सेब टीका रस्टी गाल, विल्टी धमाके से हरे होंगे लाल। मतलब ऐसा धमाका होगा विल्टी जिससे सभी हरे हो क्या हो जाएंगे, लाल हो जाएंगे। तो लिख लेंगे सेब भी, सेब टीका टीका रस्टी गाल, जिनके रस्टी गाल होंगे, सेब टीका रस्टी गाल, ठीक है ना। विल्टी धमाके से हरे होंगे लाल, विल्टी धमाके से, ऐसा धमाका होगा, धमाके से क्या होगा, हरे होंगे लाल। जितने भी हरे लोग होंगे वो क्या हो जाएंगे, हरे होंगे, होंगे लाल, ठीक है। तो आइए देखते हैं कैसे हो जाएगा। सेब मतलब क्या हो जाएगा, एप्पल स्कैब। एप्पल मतलब सेब होता है, बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, एप्पल स्कैब। फिर टीका क्या हो जाएगा, tikka disease of groundnut, tikka disease of groundnut, tikka disease of groundnut. मूंगफली में जो टिक्का की बीमारी होती है उसमें टीके गोल गोल से धब्बे लग जाते हैं, इन्हें क्या बोलते हैं, टिक्का डिजीज। फिर आगे बात करते हैं रस्टी में, तो लीफ रस्ट ऑफ कॉफी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, leaf rust of, leaf rust of coffee, coffee हो जाएगा। फिर गाल से क्या होगा, स्टेम गॉल ऑफ कोरिएंडर, धनिए का जो स्टेम गॉल है, stem gall of coriander, coriander, धनिए में जो बीमारी लगती है स्टेम गॉल की, वो भी किससे होती है, फंगस से होती है। फिर आ जाएगा विल्टी, मतलब wilt of arhar, wilt of अरहर की दाल में विल्ट हो जाता है, ऐंठन आ जाती है, तो विल्ट ऑफ अरहर। फिर धमाके से क्या हो जाएगा, तो blast disease of rice, blast disease of rice. से का कोई मतलब नहीं है। फिर क्या होगा देखिए, सेब टीका रस्टी गाल, विल्टी धमाके से हरे होंगे लाल। तो पहले क्या बात करते हैं, हरे की, तो हरा क्या हो जाएगा, green ear disease of bajra, green ear disease of बाजरा, ठीक है, होंगे का कोई मतलब नहीं है। लाल का मतलब क्या होगा? Red rot of sugar cane, red rot of sugar cane, ठीक है। जब आप शुगर केन को फाड़ दे तो बीच में लाल लाल रंग की धारी दिखाई देती है, उसे क्या बोलते हैं? Red rot of sugar cane. तो अब बारी आती है इनके पॉजिटिव एजेंट्स को बताने की। तो आइए बात करते हैं इनके पॉजिटिव एजेंट्स पे कि एप्पल स्कैब किससे होता है? वेंचुरिया इनइक्वालिस, वेंचुरिया इनइक्वालिस, ठीक है। फिर टिक्का डिजीज ऑफ ग्राउंडनट किससे होता है? सार्कोस्पोरा। फिर लीफ रस्ट ऑफ कॉफी किससे होता है? हेमेलिया, हेमेलिया। फिर stem gall of coriander, Protomyces. फिर wilt of arhar, wilt of arhar कैसे हो जाएगा? फ्यूजेरियम। फिर ब्लास्ट डिजीज ऑफ राइस किससे हो जाएगा? पायरिकुलेरिया, पायरिकुलेरिया ओराइजा। आगे आता है दोस्तों ग्रीन डिजीज ऑफ बाजरा, ये होता है स्क्लीरोस्पोरा से, स्क्लीरोस्पोरा। फिर आगे आता है red rot of sugar cane. आखिरी है दोस्तों red rot of sugar cane, या आपने क्लास नाइन्थ में अगर मेहनत से पढ़ाई की होगी तो आपको याद होगा क्या है, कोलेटो, कोलेटो ट्राइकम फेलेकटम, फेलेकटम, ठीक है। तो ये थी सिंपल सी ट्रिक, और अभी बहुत सी हमारी सीक्वेंसेस बाकी हैं, तो कहीं जाइए मत, आगे और ट्रिक बताते हैं आपको। आगे दोस्तों अगली ट्रिक है black white powder loose early dump black blight. मतलब ब्लैक वाइट पाउडर क्या था? लूज था, तो क्या लिख लेंगे? Black white powder loose, black white powder loose, early dump black blight. पहले वाले डंप से लिया होता तो आपको क्या मिलता? ब्लैक ब्लाइट मिलता। तो क्या लिख लेंगे? Early dump, early dump black blight, ठीक है, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा? Black white powder loose, black white से लिया तो पाउडर लूज हो गया, लेकिन ब्लैक ब्लाइट से लेता तो अच्छा पाउडर मिलता जो कि अर्ली डंप का था। तो आइए बात करते हैं इसका मतलब क्या हुआ। तो क्या हो गया? Black wart of potato, black wart of potato, ठीक है, व्हाइट से क्या हो जाएगा? White rust of crucifer, white rust of crucifer, crucifers. फिर पाउडर्स हो जाएगा पाउडरी मिल्ड्यू। आगे बात करते हैं लूज क्या हो जाएगा? Loose smut of wheat, loose smut of wheat, ये हो जाएगा लूज स्मट ऑफ व्हीट। आगे बात करते हैं अर्ली डम्प ब्लैक ब्लाइट। तो अर्ली मतलब early blight of potato, early blight of potato. फिर बात है डंप मतलब क्या होता है? Dumpling of seedling, dumping of seedling. Black से क्या मतलब होता है? Black rust of wheat, black rust of wheat. और लास्ट में आता है ब्लाइट, तो हो जाएगा late blight of potato, late blight of potato. तो ये हो गया हमारा black white powder loose early dump black blight. इसका हम बात करते हैं कि इनके पॉजिटिव एजेंट्स क्या हैं, तो देखते हैं इनके पॉजिटिव एजेंट्स। आइए बात करते हैं दोस्तों इनके पॉजिटिव एजेंट्स पे। तो ब्लैक वॉट ऑफ पोटैटो होता है Synchytrium endobioticum, Synchytrium, Synchytrium endobioticum, endobioticum, ठीक है। फिर आ जाएगा व्हाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफर, ये इसके जिम्मेदार कौन होता है? एल्बुगो कैंडिडा, एल्बुगो कैंडिडा, ठीक है। आइए बात करते हैं पाउडरी मिल्ड्यू पे, इसका पॉजिटिव एजेंट है एरिसिफी, ठीक है। अब बात करते हैं लूज स्मट ऑफ वीट की, इसका है उस्टिलागो ट्रिटिकाई, अस्टिलागो ट्रिटिकाई, ठीक है। अब बात करते हैं अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो की, तो अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो के लिए जिम्मेदार होता है अल्टरनेरिया सोलानी, अल्टरनेरिया सोलानी। फिर आया डैम्पलिंग ऑफ सीडलिंग, इसके लिए जिम्मेदार होता है फाइथियम, पाइथियम। फिर आ गया था ब्लैक रस्ट ऑफ वीट, इसके लिए जिम्मेदार है पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिकाई, पक्सीनिया ग्रामिनिस, ग्रामिनिस ट्रिटिकाई। फिर लास्ट है अपना ब्लाइट, मतलब लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो, इसके लिए जिम्मेदार है फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस, फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा तरीका जिससे कि हम फंगल डिजीजेस सारे के सारे याद कर लेंगे। अभी और भी फंगल डिजीज बताने के लिए थोड़ा सा समय बाकी है, तो उसके उससे पहले आप क्या करें, लाइक बटन ज़रूर दबा दें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को और घंटी वाला बटन ज़रूर दबा दें जिससे मुझे थोड़ी सी पॉजिटिव एनर्जी मिलती रहे। आइए दोस्तों बात करते हैं फंगल डिजीज़ के स्मट को कैसे याद करेंगे। तो हेडिंग डाल लेते हैं स्मट कैसे याद करें। इसमें जितने भी स्मट होते हैं सब स्टिक के अंदर आ गए हैं। तो हम बताएंगे कि sport joins oath losing oath है फ्लैग मार्च। एक जगह स्पोर्ट हो रहा था वहाँ पे भी ओथ हो रही थी और एक जगह फ्लैग मार्च हुआ तो वहाँ भी ओथ हो रही थी। तो जितने भी स्पोर्ट खेलने वाले थे सबने कहाँ ज्वाइन किया, जहाँ पर वो स्पोर्ट्स खेल रहे थे। तो स्पोर्ट का जो इन्होंने ओथ ज्वाइन किया, फ्लैग मार्च का ओथ नहीं ज्वाइन किया। ठीक है ना, तो ये दिमाग में बिठा लेंगे, क्या बिठा लेंगे, स्पोर्ट जॉइंस ओथ, स्पोर्ट का ओथ ज्वाइन किया, losing oath flag march, losing oath flag march, flag march. तो इन्होंने फ्लैग मार्च की ओथ लूज कर ली और स्पोर्ट की ओथ इन्होंने ज्वाइन कर ली। तो आइए इसको डिकोड करते हैं। स्पोर्ट मतलब क्या हो जाएगा, leaf spot of, leaf spot of, spot of rice. Joins मतलब क्या हो जाएगा, कवर्ड ज्वार, या जिसे बोलते हैं शॉर्गम। ठीक है, तो कवर्ड स्मट ऑफ ज्वार, स्मट भूल गए, कवर्ड स्मट ऑफ ज्वार जिसे बोलते हैं शॉर्गम। फिर आगे बात करते हैं ओथ से क्या हो जाएगा, covered smut of oat, covered smut of oat. ठीक है, तो ये हो गए तीनों बीमारियां। फिर आगे बात करते हैं losing oath flag march. Losing मतलब लूज स्मट ऑफ ओट, लिख लेंगे लूज स्मट ऑफ ओट, ये ओथ मतलब ओट हो जाएगा, तो लूज स्मट ऑफ ओट। फिर इसके बाद क्या कहलाएंगे, फ्लैग मतलब flag smut of wheat, flag smut of wheat. Last में आएगा मार्च, तो मेज स्मट, क्या हो जाएगा, मेज स्मट। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा स्मट। जितने के भी स्मट हमारे फंगल डिजीज में सामने एक साथ लिख लिए हैं। अब बात करते हैं इनके पॉजिटिव एजेंट्स पे, तो किन किन चीज़ों से ये बीमारियां होती हैं, इनके पॉजिटिव एजेंट कौन कौन से होते हैं। तो पहला है लीफ स्पॉट ऑफ राइस, इसका क्या है, हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजा। क्या है, हेलमिंथो हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजा, ये है कॉजेटिव एजेंट। अगला है कवर्ड स्मट ऑफ जॉग, जिसे बोलते हैं शोरगम, तो क्या हो जाएगा स्फैसिलोथीका शॉर्गी, तो स्फैसिलोथीका शॉर्गी, ठीक है। अगला है दोस्तों कवर्ड स्मट ऑफ ओट, इसका हो जाएगा अस्टिलागो कोलेरिया, अस्टिलागो कोलेरिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारे तीन leaf spot of rice, covered smut of jowar और कवर्ड स्मट ऑफ ओट। अब आगे बात करते हैं लूज स्मट ऑफ ओट, इसका हो जाएगा अस्टिलागो एवनी, अस्टिलागो एवनी। फिर आ गया फ्लैग स्मट ऑफ वीट, इसका होता है यूरोसिस्टिस, यूरोसिस्टिस टिटिसाई, टिटिसाई, ठीक है। फिर आगे last but not the least है मेज स्मट, इसको बोलते हैं स्टिलागो मेडिस, स्टिलागो मेडिस, मेडिस। तो ये हमारा बहुत ही सिंपल सा ट्रिक सारे के सारे स्मट याद करने के लिए, और जितने भी फंगल डिजीजेस हैं हमारे biology में सब मैंने इकट्ठा आपके लिए तैयार कर दिया, जिससे आपको बहुत ही आसानी से पूरी की पूरी ट्रिक याद हो जाए। दोस्तों अगर ट्रिक आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ढेर सारा प्यार दें। जो भी क्वेश्चन आपको पूछने हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जो भी ट्रिक आपको बनवानी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बहुत सारा प्यार दें। Thank you.